हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में पांच क्वेश्चंस जो हम डिस्कस करेंगे पॉलिटी एंड गवर्नेंस से रिलेटेड रहेंगे। पांचों के पांचों क्वेश्चन आपके current affairs से रिलेटेड हैं, जो कि हम ऑलरेडी ही डीएनडी और जो हमारा टू मिनट्स का इनिशिएटिव है उसमें डिस्कस कर चुके हैं। तो ये देखते हैं किस तरीके से आपकी प्रिपरेशन चल रही है। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, जहां पर बात हो रही है निष्ठा इनिशिएटिव के बारे में। आपने ज़रूर सुना होगा इसके बारे में, रिसेंटली लॉन्च हुआ है। दो स्टेटमेंट दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट है। ध्यान रखिए इस तरीके के टर्म्स का। चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं। पहली स्टेटमेंट देखें, इसकी लॉन्चिंग के बारे में बात कर रहे हैं कि मिनिस्ट्री ने जो जो मिनिस्ट्री जिन्होंने इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है वो आपकी ministry of MSME, micro small and medium enterprises. Second में कह रहे हैं जो इनिशिएटिव आपका फोकस करेगा on generating resources for the young entrepreneurs. तो दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। अगर आपको इसकी फुल फॉर्म भी पता होगी, अगर आपने इसके बारे में कहीं थोड़ा सा भी पता होगा, बहुत ईजिली आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो पॉज कीजिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आपकी दोनों ही स्टेटमेंट्स गलत हैं। बेसिकली जो निष्ठा इनिशिएटिव है, फुल फॉर्म क्या है? National initiative for school heads and teachers holistic advancement. तो टीचर्स की ट्रेनिंग के लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। तो काफ़ी क्लियर है कि किसके द्वारा किया होगा। ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी द्वारा लॉन्च किया गया है, जिसमें पर्टिकुलरली जो हमारा department of school education and literacy वो इससे मॉनिटर कर रही है, उनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। ठीक है जी, एक इंटीग्रेटेड टीचर प्रोग्राम है ये इनिशिएटिव, जिसके चलते ये कोशिश की जाएगी कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जितनी भी ऑनलाइन अब एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है स्कूल्स के द्वारा, उसमें जो टीचर्स की ट्रेनिंग है वो और ज़्यादा बेहतर हो सके। ठीक है जी, एक यहाँ पर ये इनिशिएटिव है to build capacities of teachers and school principals at an elementary stage. ठीक है जी, क्योंकि काफ़ी एक ट्रांजिशन है एक तरीके का कि ऑफलाइन मोड से ऑनलाइन मोड में कन्वर्ट करना है, तो टीचर्स बेटर तरीके से प्रिपेयर्ड रहें ताकि उतनी ही बेटर तरीके से वो एजुकेशन इम्पार्ट कर सकें, उसी के लिए इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था। और कोविड नाइन्टीन के चलते ही आपकी काफ़ी कंटिन्यूस डेवलपमेंट हो रही है, अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है टीचर्स को एलिमेंट्री लेवल पर, और इसी के चलते डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया था आपका Nishtha online using Diksha platform. अब आप कमेंट बॉक्स में बताइए दीक्षा प्लेटफॉर्म आपका बेसिकली किस चीज़ के लिए यूज़ किया गया था। उसी के चलते इस प्लेटफॉर्म की हेल्प से ही ये आपका निष्ठा ऑनलाइन यहाँ पर लॉन्च किया गया है। सिंपल सा क्वेश्चन था, अगर आपको थोड़ी सी भी चीज़ें पता होती तो बहुत ईजिली बता सकते थे कि इसका मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई या फिर एंटरप्रेन्योर से रिलेटेड कुछ भी नहीं है, ये आपका एजुकेशन रिलेटेड इनिशिएटिव है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जहां पर बात हो रही है juvenile justice care and protection of children amendment bill 2021 का। बहुत इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। आज का जो हमारा टू मिनट का सेशन था टोटली इसी के ऊपर डेडिकेटेड था। I hope आपने उसको अटेंड किया हो। तो उसी के बेसिस पर आपको यहाँ दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं यूजुअली।
तो पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं कि जो आपके ऑफेंसेस हैं punishable with imprisonment less than seven years, ये आपके ट्राई किए जाएंगे या इनका जो ट्रायल होगा वो आपके जुडिशियल मजिस्ट्रेट द्वारा किया जाएगा। सेकंड में कह रहे हैं कि बिल ने ऐड किए हैं सीरियस ऑफेंसेस जो कि बेसिकली इंक्लूड करेंगे वो ऑफेंसेस जिनके लिए मैक्सिमम पनिशमेंट जो दी जाएगी इम्प्रिजनमेंट की वो आपकी सात साल से ज़्यादा होगी। तो दो स्टेटमेंट्स हैं। आज का जो हमारा सेशन था टोटली इसी के ऊपर था। बहुत सिंपल सी चीज़ें यहाँ पर आपसे पूछी गई हैं, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर हम डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली स्टेटमेंट में जो बात हो रही है कि जो आपके ऑफेंसेस पनिशेबल विद इम्प्रिजनमेंट, जो सात साल से कम की जिसे सज़ा होगी या जो ऑफेंसेस उस कैटेगरी में लाई करेंगे तो वो बेसिकली ट्राई किए जाएंगे या वहाँ उनका जो ट्रायल होगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने होगा। तो ये जो स्टेटमेंट है ये आपके जो 2015 का जो ये एक्ट है उसके आधार पे तो करेक्ट है, बट नया बिल आ गया है, नई अमेंडमेंट हुई है, तो जितने भी केसेस रहेंगे इसके सभी आपके चिल्ड्रंस कोर्ट में ही डील किए जाएंगे। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्टली बताया गया है कि बेसिकली जो आपके सीरियस ऑफेंसेस हैं उसकी जो लिस्ट है उसमें आपके वो ऑफेंसेस भी आएंगे जिसमें मैक्सिमम पनिशमेंट आपकी मोर देन सेवन ईयर्स रहेगी। ठीक है जी, तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, उसी के आधार पर बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। फैक्चुअल नेचर क्वेश्चन है, डिफिकल्टी लेवल मीडियम, किस तरीके से आप करंट अफेयर्स फॉलो कर रहे हैं, आज ही के हमारे टू मिनट सेशन में कवर हुआ है, लिंक आपको यहाँ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, अगर आपने अटेंड नहीं किया तो ज़रूर उसे जाके देखिए। तो बेसिकली जो पिछला आपका एक्ट था आपको पता होना चाहिए, juvenile justice care and protection of children act of 2015, तो इसी में ही यहाँ पर अमेंडमेंट्स लगाई गई हैं। ठीक है जी, तो इसमें और क्या चीज़ें ऐड हुई हैं कि जहाँ पर अडॉप्शन की बात की जाती है इस तरीके किसी बच्चे की, तो वो जितना भी किया जाएगा वो आपके सिविल कोर्ट द्वारा किया जाएगा। ये कहा था आपके 2015 के एक्ट ने, बट अब क्या किया गया है, जो इसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट रहेंगे, ठीक है जी, इंक्लूडिंग एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, वो भी इस तरीके के अडॉप्शन ऑर्डर्स यहाँ पर इशू कर सकते हैं। ठीक है जी, ये नई अमेंडमेंट यहाँ पर लगाई गई है। उसी तरीके से 2015 का जो एक्ट था उसमें आपके अलग अलग कैटेगरीज बनाई गई थी, हीनियस ऑफेंसेस हो गया, सीरियस ऑफेंसेस हो गया, पेटी ऑफेंसेस हो गया। तो बेसिकली जो आपके सीरियस ऑफेंसेस रहते थे उसमें थ्री टू सेवन ईयर्स की जो इंप्रिजनमेंट होती थी वही इंक्लूड की जाती थी। बट इस बिल ने क्या किया है, इसमें अमेंडमेंट क्या लगाई गई है कि जिसकी इम्प्रिजनमेंट या जो पनिशमेंट दी जाएगी जेल की वो सात साल से ज़्यादा रहेगी, वो आपके सीरियस ऑफेंसेस में ऐड किया जाएगा। ठीक है जी, तो ये कुछ कुछ डिटेल्स हैं जो कि आपको पता होनी ज़रूरी है कि क्या चेंजेस लाए गए हैं। क्वेश्चन आपको इसी तरीके से पूछा जाएगा कि हो सकता है पुराने एक्ट की स्टेटमेंट दे दी जाए वहां पर, जैसे कि हमने स्टेटमेंट वन में दिया था, और आपसे पूछा जाए क्या ये करेक्ट है या नहीं, कि इसमें अमेंडमेंट हुई है या नहीं। तो ये चीज़ें आपको ब्रशअप करने की बहुत ज़रूरत है। नोट्स बनाइए अच्छे से, अपने हर जगह सारी चीज़ें मेंशन कीजिए, कंपेयर कीजिए। डीएनडी सेशन में भी आपका पूरा कंपैरिजन किया गया है कि पिछले एक्ट में क्या था, फिर आपके नए अमेंडमेंट बिल में क्या लगाया गया। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, थर्ड क्वेश्चन जिसमें बात हो रही है नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज, दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट है। फिर से इनकरेक्ट की बात आई है यहाँ पर। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं जो पहली आपकी statutory national commission for minorities था 1993 में इसकी स्थापना की गई थी under the ministry of minority affairs. Second में कह रहे हैं जो फंक्शंस आपकी कमीशन के वो हैं related to six notified minority communities. तो दो स्टेटमेंट्स आपको यहाँ दी गई हैं, अब आपको पता होने चाहिए कि कौन कौन सी नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं, तभी आप सेकंड स्टेटमेंट के बारे में बता सकते हैं कि वो करेक्ट है इनकरेक्ट। और पहली स्टेटमेंट के बारे में आपको तभी पता होगा अगर आपको इससे रिलेटेड बैकग्राउंड पता होगी इस कमीशन से। ठीक है जी, थोड़ा सोचिए इसके बारे में। आज का डीएनडी सेशन आपका, उसमें ये टॉपिक आपका पर्टिकुलरली कवर हुआ है, आपने ज़रूर अटेंड किया होगा और उसी के आधार पर आप बहुत ईजिली इस क्वेश्चन को भी सॉल्व यहाँ कर सकते हैं। तो वीडियो पॉज कीजिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं हम इसे। तो देखिए पहली स्टेटमेंट में जो बात हो रही है कि 1993 में इसकी स्थापना की गई थी, बिल्कुल करेक्टली बताया गया है इस कमीशन के बारे में। बट उस दौरान आपकी ministry of minority affairs exist ही नहीं करती थी, उस दौरान आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स थी जिसके अंडर ये पर्टिकुलरली आपका कमीशन लाई करता था। ठीक है जी, सेकंड बिल्कुल करेक्टली बताया गया आपके सिक्स नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं जिसके बेसिस पर ये काम करता है, इसके फंक्शंस आपके उसी से रिलेटेड रहते हैं। इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पूछी गई थी तो उसके आधार पर पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट है, सो ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। तो बात करें कि हम ये चीज़ डिस्कस क्यों कर रहे हैं, तो जो हमारा नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ हैं उन्होंने इन्फॉर्म किया है कि जो पहले आपका माइनॉरिटी कमीशन होता था, ठीक है जी, तो उनकी जो एनुअल रिपोर्ट्स थी 1981, 82 और 82, 83 की, उसमें उन्होंने रिकमेंडेशन रखी थी कि कमेटी की स्थापना करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो कि कंसिडर करेगी कि क्या बेसिकली नीड्स हैं, क्या नेसेसरी है, किस तरीके से स्कीम्स फॉर्मुलेट करनी है, और उसी के आधार पर स्थापना की जाए एक national integration cum human rights commission की। ठीक है जी, ताकि जो हमारे सेकुलर ट्रेडिशंस और नेशनल इंटीग्रेशन है उसका प्रमोशन किया जा सके। अब उस दौरान ये रिकमेंडेशंस दे दी गई, इस पर कोई काम नहीं किया गया क्योंकि ऐसी तरीके के जितने भी आपकी कमीशन या कमेटीज रहती हैं उनकी जो रिकमेंडेशंस होती हैं वो बाइंडिंग नेचर की नहीं होती हैं। ठीक है जी, ज़रूरी नहीं है सरकार को वो फॉलो करनी है, पार्लियामेंट को वो लागू करनी ही है। तो उस दौरान ये चीज़ें स्किप कर दी गई। तो दोबारा से अब इन्होंने कहा है कि उस दौरान ये रिकमेंडेशन रखी गई थी, उसे दोबारा ऑब्जर्व किया जाए और इस तरीके का कमीशन वहाँ पर बनाया जाए, national integration cum human rights commission. ठीक है जी, बाकी हम बात कर चुके हैं पहले स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट क्यों थी, और सेकंड स्टेटमेंट में जो बात हो रही थी सिक्स नोटिफाइड माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के बारे में, तो इसमें 2014 से पहले आपकी पांच ही कम्युनिटीज़ आती थी। 2014 में आपकी जैन कम्युनिटी भी इसमें ऐड की गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हो सकता है आपको वहां पर क्वेश्चन में इस तरीके से दिया जाए कि जो आपका इस कमीशन के फंक्शंस हैं वो कौन सी ऐसी माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं जिनके आधार पर ये फंक्शन करते हैं। लिस्ट आपको प्रोवाइड कर दी गई हो, आप सिलेक्ट कीजिए इनमें से कौन कौन सी इंक्लूड की गई हैं, तो आपको पता होने ज़रूरी है कि ये कौन कौन सी कम्युनिटीज़ हैं। क्वेश्चन आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
तो फोर्थ क्वेश्चन में बात हो रही है कि इनमें से कौन सी एजेंसी है जो कि एक्ट करती है as a nodal body for the adoption of Indian children. तो आपने जुवेनाइल और जस्टिस वाला जो हमारा अमेंडमेंट बिल है वो पढ़ा है, उसी के आधार पर एक और क्वेश्चन आपसे यहाँ पूछा गया है। चार ऑप्शंस हैं। पहले में कह रहे हैं Indian council for children welfare, second में कह रहे हैं central adoption resource authority, third में कह रहे हैं सेंट्रल चाइल्ड वेलफेयर कमेटी, या डी में कह रहे हैं नन ऑफ the above, की इनमें से कोई भी नहीं है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, straight forward fact based question है, आप बहुत इजीली इसे सॉल्व कर सकते हैं। मार्क कीजिए करेक्ट ऑप्शन, फिर हम उस एजेंसी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी। तो बेसिकली अगर इस हम अथॉरिटी के बारे में बात करें, स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि आपकी ministry of women and child development के अंडर आती है। ठीक है जी, नोडल बॉडी की तरह ये एक्ट करती है कि अगर इंडियन चिल्ड्रन की किसी प्रकार की अडॉप्शन होनी है तो बेसिकली वही इसे मॉनिटर करेंगे। साथ के साथ इन्हें मैंडेट दिया गया है कि वो मॉनिटर भी कर सकते हैं, रेगुलेट भी कर सकते हैं in country and inter country adoptions. ठीक है जी, अगर सपोज कोई बाहर का कपल है, ठीक है जी, बाहरले देश का कपल है, वो इंडिया के किसी बच्चे को अडॉप्ट करना चाहता है, तो उन्हें भी इसी बेसिकली एजेंसी को कंसल्ट करना पड़ेगा, इनसे परमिशन लेनी पड़ेगी। तो बेसिकली और अगर इसके बारे में अगर हम बात करें किस तरीके से आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये डेजिग्नेट की गई है सेंट्रल अथॉरिटी, ताकि जिस तरीके की आपकी इंटर कंट्री अडॉप्शन रहेंगी, जो कि हमारे प्रोविजंस मेंशनड है Hague convention on inter country adoption 1993 का ये कन्वेंशन है। बेसिकली इसमें आपके सारे प्रिंसिपल्स मेंशन किए गए हैं और उसी तरीके से ये आपकी जो अथॉरिटी है ये काम भी करेगी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसे 2003 में रेटिफाई भी किया था। तो अगर आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाए अडॉप्शन से रिलेटेड कि कौन सी ऐसी कन्वेंशन है जिसके आधार पर ये पर्टिकुलर अथॉरिटी काम करती है, तो ये भी पता होना उतना ही इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसे मार्क कर लीजिए, ज़रूर अपने नोट्स में कंपाइल कीजिए। ठीक है जी, तो ये बेसिक बेसिक सी डिटेल्स थी जो कि आपको पता होनी जरूरी है। अब जो आपका ये बिल है जो कि रिसेंटली ही राज्यसभा द्वारा पास किया गया है, इसमें से मल्टीपल तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आपकी पीआरएस की वेबसाइट है, वहाँ पर काफ़ी हम कह सकते हैं होलिस्टिकली भी और थोड़े क्रिस्प फॉर्मेट में भी अगर आपने नोट्स बनाए तो बहुत ईजिली आप इस पूरे बिल को कवर कर सकते हैं, ताकि अगर आपको किसी भी तरीके का क्वेश्चन आए आप वहाँ पर उसे आंसर कर सकें। ठीक है जी, बाकी आप टू मिनट्स का सेशन तो देख ही सकते हैं। तो आज के फाइनल क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, जहां बात हो रही है आई मेसा के बारे में, I M E S A कि इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन कौन सी करेक्ट हैं। पहली स्टेटमेंट में कह रहे हैं ये जो स्कीम है बेसिकली फॉर्मुलेट की गई है by the ministry of social justice and empowerment, और सेकंड में कह रहे हैं कि इस स्कीम के आधार पर अंडर दिस स्कीम आपके फाइनेंशियल ऑडिट्स होंगे, कंडक्ट किए जाएंगे for all schemes of the department starting आपका जो फाइनेंशियल ईयर है 2021-2022 का। ठीक है जी, अब बताइए यहाँ पर कौन कौन सी स्टेटमेंट्स करेक्ट है। आई मेसा बहुत इंपॉर्टेंट है, रिसेंटली आपका फॉर्मुलेट किया गया है एक मिनिस्ट्री द्वारा। देखिए यहाँ पर कौन कौन सी करेक्ट हैं, हम फिर चेक करते हैं आपका आंसर करेक्ट है या इनकरेक्ट।
तो देखिए पहली स्टेटमेंट तो बिल्कुल करेक्ट बताई गई है, बट जो सेकंड स्टेटमेंट में बात हो रही है फाइनेंशियल ऑडिट्स के बारे में, वो बेसिकली थोड़ी आपकी स्टेटमेंट यहाँ गलत होगी। ये आपके सोशल ऑडिट्स यहाँ पर कंडक्ट करेगी, तो उसके आधार पर आपकी ए ऑप्शन ही करेक्ट हुई बिकॉज आपकी स्टेटमेंट वन करेक्ट है। तो इसमें जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट है, ये फॉर्मुलेट की है उन्होंने स्कीम जिसका नाम है आई मेसा, information monitoring evaluation and social audit. ठीक है जी, तो इस स्कीम के आधार पर सोशल ऑडिट्स आपके कंडक्ट किए जाएंगे। अब सोशल ऑडिट्स जो रहेंगे वो आपके सोशल ऑडिट यूनिट्स के थ्रू कंडक्ट किए जाएंगे। ठीक है जी, आपके स्टेट्स की भी होगी, इसमें आपका national institute for rural development और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस, ये सभी इंक्लूड किए जाएंगे, इनके थ्रू ही सोशल ऑडिट्स कंडक्ट भी किए जाएंगे। अब फर्क क्या है फाइनेंशियल ऑडिट और सोशल ऑडिट के बीच में कि देखिए फाइनेंशियल ऑडिट में तो सारी डिटेल्स देखी जाएंगी, किस तरीके से पैसा आया, कहाँ यूज़ किया गया, कितना उसका रिजल्ट जनरेट हुआ। सोशल ऑडिट में बेसिकली एक होलिस्टिक अप्रोच रखी जाएगी, एक ग्रेटर स्कोप रहेगा कि समझिए एक स्कीम यहाँ पर लागू की गई थी, स्कीम लॉन्च की गई थी किसी एक डिपार्टमेंट द्वारा कि इस पर्टिकुलर सोसाइटी एक आ, हम कह सकते हैं कम्युनिटी है या एक सेक्शन है जिसके वेलबींग के बारे में बात की जा रही है, ठीक है जी, उस स्कीम के चलते। तो अब ये सोशल ऑडिट में क्या होगा कि वो देखेंगे कि किस तरीके से वो इम्पैक्ट की है स्कीम, क्या उसके रिजल्ट्स जो हमें चाहिए थे डिजायरेबल हैं या नहीं है, मतलब सोशल परफॉर्मेंस यहाँ पर इवेल्युएट की जाएगी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की एक्टिविटी की, और वहां पर समझा जाएगा कि किस तरीके से इसे और ज़्यादा इंप्रूव किया जा सकता है। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, इस तरीके के ऑडिट्स और होने चाहिए। हमारे जितनी भी स्कीम्स लॉन्च होती हैं, स्कीम्स तो काफ़ी हद तक इसी तरीके से लॉन्च की जाती हैं कि हम समाज का और हमारे देश के जो सिटीजन्स हैं उनका भला किया जाए, बस जो कमी रह जाती है वो इम्प्लीमेंटेशन में ही रहती है। तो इस तरीके की अगर हमारी स्कीम्स रहेंगी तो वहाँ पर इस तरीके की जो इम्प्लीमेंटेशन है वो भी इंश्योर की जा सकती है कि वो अच्छे तरीके से की जाए। ठीक है जी, तो ये थे आज के आपके पांच क्वेश्चंस, बहुत ही सिंपल से करंट अफेयर बेस्ड पांच क्वेश्चन थे। आई होप आप में से सभी ने यहाँ पर फाइव आउट ऑफ फाइव स्कोर किया हो, बट स्टिल जो भी आपका स्कोर है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। और रेगुलरली ये जो हमारे Initiatives हैं, डीएनडी, टू मिनट्स और आपका एडिटोरियल, डीएनडी और टू मिनट्स तो आपके लिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। डेली न्यूज़ डिस्कशन किया जा रहा है, बहुत ही क्रिस्प फॉर्मेट में आपको दो दिन की खबरें यहाँ पहुंचाई जाती है, हर ऑल्टरनेटिव डे आता है। टू मिनट सेशन में जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, प्री का समय नज़दीक आ रहा है, डिटेल में कवर की जाते हैं। नाम ही टू मिनट्स हैं बट सेशन आपके पंद्रह से बीस मिनट के रहते हैं। तो कोशिश कीजिए पंद्रह से बीस मिनट में हर एक टॉपिक के बारे में मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन यहाँ गेन करने का। इन सभी चीज़ों को पढ़िए, फिर देखिए कि Pre-Mix के माध्यम से जो आपने पढ़ा है क्या आप उसे अप्लाई भी कर पा रहे हैं, कि आप उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आंसर कर पा रहे हैं। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आपको ज़रूरत है थोड़ा और अच्छे से अपने नोट्स बनाइए, उसे रिवाइज कीजिए टाइम एंड अगेन। कंटेंट बहुत सारा है, जितनी बार आप रिवीजन करेंगे उतना ही फ़ायदा रहेगा आपके लिए कि आप उस चीज़ को रिटेन भी कर सकें। ठीक है जी, बहुत सिंपल सी बातें हैं। और जाने से पहले एक पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, बैच फोर के कोर्सेज हमारे लॉन्च्ड हैं, एनरोलमेंट डेट एक्सटेंड कर दी गई है नाइन्थ अगस्त। चार कोर्सेज हैं, कौन से? आपका पहला पीसीएम बैच है जो कि जीएस के लिए है, फिर आपका Sociology ऑप्शनल बैच है, P S R optional batch है, and then comes your essay batch जो कि मेंस आंसर राइटिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकेंड अगस्त से सभी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। जितनी भी इसकी नेसेसरी डिटेल्स हैं हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, आप जाके चेक कीजिए। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो इंस्टॉलमेंट प्लान से रिलेटेड या किसी भी और एप्लीकेशन से रिलेटेड, आप हमें कॉल कीजिए, हम पूरी कोशिश करेंगे यहाँ पर आपकी हर एक प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की। ठीक है जी, so that will be all, all the very best and have a good night.